सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है। सो फाइनली का डिस्कस करने वाले हैं हम यहाँ पर आपके finnifty के बारे में, चूँकि कल है आपकी finnifty की एक्सपायरी। यहाँ पर देखेंगे कि आपको यहाँ पर किस तरह से ट्रेड करना है, क्या हमारे प्लान होना चाहिए और किस तरह से चार्ट में यहाँ पर हम ट्रेड करेंगे। ठीक है, तो उससे पहले हम आप सबसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। कि काल वायर को फंसाया गया, तो काल वायर को फंसाने का रीज़न क्या था? अगर आप यहाँ पर देखें, जो कल मार्केट मतलब खुली थी प्रीवियस, यहाँ से इस तरह से कुछ गई थी, फिर यहाँ ये जगह सपोर्ट लेकर के लास्ट में ये आपकी बड़ी कैंडल बनाया था। तो लास्ट में जब ये बड़ी कैंडल बना था तो यहाँ पर इस तरह की जो कैंडल होती है ना, ऐसी कैंडल देख करके क्या करते हैं यहाँ पर खास तौर पर न्यू ट्रेडर यहाँ पर कॉल बाई करके और बी टी एस टी करके जाते हैं और मार्केट जस्ट इनके अपोजिट काम करती है। क्योंकि मार्केट को ये मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि अगर आपने जितनी बी टी एस टी किया ना, आपको एक मैं बात बता देना चाहता हूँ, आपने जितनी बी टी एस टी करके रखा है, जितनी भी क्वांटिटी यहाँ पर जितनी बी टी एस टी होकर के जाती हैं, टोटल का टोटल आपका क्वांटिटी ऑपरेटर को यहाँ पर पता रहती है कि यहाँ पर कितने लोग किस रेट में क्या खरीद करके गए, और मार्केट जस्ट आपके अपोजिट करती है, वो 90% टाइम होता है। तो मार्केट ने क्या किया, अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो एक बहुत बड़ा गैप डाउन ओपनिंग देता है। जब यहाँ पर सब डर के मारे यहाँ पर स्टॉप लॉस अपना काट देते हैं, जैसे स्टॉप लॉस सबका कटता है तो फिर मार्केट दोबारा ऊपर जाता है। जैसे ऊपर जाता है तो यहाँ पर सबको कॉल बाय में फंसाता है। चूंकि यहाँ पर क्या दिखाता है मार्केट, अगर आप यहाँ पर देखना चाहते हैं, जस्ट मिनट में इसको थोड़ा सा पतला कर देता हूँ तो ज़्यादा समझ में आएगा आपको। हाँ, तो आपको क्या दिखाया जाता है आप खुद बताइए। जो पहली कैंडल आपको दिख रही है ना यहाँ पर, ये गैप डाउन ओपनिंग हुई थी। गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद क्या हुआ, यहाँ से कंटिन्यू ऊपर गई और आपको यहाँ पर क्लोजिंग दिया। सेकंड कैंडल आपकी किसके ऊपर गई, इसके ऊपर, किसके, ये जो ब्रेकआउट किया इसके ऊपर गई। जब इस तरह से कुछ कंडीशन होता है तो यहाँ पर क्या होता है, सबको ये लगता है यार प्रीवियस यहाँ पर एक तो क्या हुआ, गैप डाउन ओपनिंग हुई। गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद जब इस तरह से कुछ कैंडल बने तो हमको यहाँ पर कार्रवाई करना चाहिए। और जैसे ही, जैसे ही आप यकीन करिए, जैसे ही इस जगह आप आ, मतलब एक न्यू ट्रेडर रिटेल बेचारा यहाँ पर कार्रवाई करता है, वैसे ही मार्केट वहाँ पर दोबारा इस तरह से गिरती है और उसके सबके दोबारा यहाँ पर एसएल हिट करती है। मतलब इस तरह से गेम चल रहा है, इस तरह से गेम चल रहा है कि आप पूछे मत। इसलिए मैंने आपको बताया था कल के वीडियो में कि प्लीज़ सबसे पहले आप 15 मिनट, अगर कोई मार्केट आपकी बड़ी gap up, gap down open होती है तो प्लीज़ 15 मिनट आप एटलीस्ट वेट करिए। जब आप 15 मिनट वेट कर लेंगे तो आपको मार्केट की चाल ढाल यहाँ पर समझ में आ जाएगी, फिर उस हिसाब से आप ट्रेड करिएगा। ठीक है ना। मैं देखो ऐसे नहीं डायरेक्टली बोल देता, जब यहाँ पर कुछ ना कुछ मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है तब मैं आप सबको इस तरह से बातें बोलता हूँ। ठीक है, तो चलिए ये तो प्रीवियस डिस्कशन हो गया। अब रही बात आज की, आज अगर आप लोगों ने मेरे ग्रुप में देखा होगा तो आप लोगों को अच्छा ट्रेड मिला, वहाँ पर दो जो भी दो चार ट्रेड मिला। मैंने आपको बैंक निफ्टी का बताया था ट्रेड, बैंक निफ्टी में आपको लगभग यहाँ से 200 पॉइंट का आपको मूवमेंट कैप्चर करवाया। इसके बाद आपको लास्ट में आपकी मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी थी, मिड कैप निफ्टी में भी आपको मैंने बताया था, वहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस सब कुछ खींच खींच करके आपको दे रहा था। यहाँ से मार्केट ऊपर नहीं जाएगी, यहाँ पर हमको पुट बाई करना चाहिए, इसके ऊपर हमको कॉल बाई करना चाहिए। देखिए इतना ही, इतना ही हिंट अगर आप एक लॉट से भी ट्रेड करते हैं ना, आप यकीन करिए आप प्रॉफिट में रहेंगे। वहाँ पर आपको ज़्यादा बड़े लॉट क्वांटिटी में यहाँ पर आपको रुकने की जरूरत नहीं, बस एक लॉट आप ट्रेड करिए, आप लास्ट तक में आप प्रॉफिट में रहेंगे।
ठीक है, इस तरह से आपको काम करना पड़ता है। बाकी यहाँ पर अगर मैं आपको ये बता दूंगा कि नहीं नहीं आप यहाँ पर 23,500 के आप कॉल बाई कर लो, एक कर लो, मैंने हीरो जीरो आपको बताया था। अब बताओ आप कुछ खुद बताओ कितने लोगों ने किया था। मैंने आपको हीरो जीरो दिया था ना, क्या दिया था, मिड कैप निफ्टी का, आप खुद बताना, मतलब twelve thousand three hundred five zero की आपको मैंने कॉल बताया था। कितने बताया था, जब मैंने बताया था कि जब ये छः और सात रुपये में मिलेगी तब हम इसकी देखेंगे, बाई करेंगे, बोला था। अब आप लोग खुद बताओ कितने लोग यहाँ पर बाई किए, जबकि ये छः से सात रुपये वाली कॉल कितनी गई थी, आपने देखा होगा ना, जैसे छः से सात रुपये वाली कॉल मैंने आपको हिंट भी दिया था तीन बजे, तीन बजे जैसे वो तीन बजने वाले थे मैंने आपको बोला कि ये बूम करवा दो एक बार, बस हो गया। वो आपने देखा होगा ये कॉल कितनी आई, पाँच रुपये आई, पाँच रुपये आ करके इसके बाद बूम करके ये ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव तक गई थी। कितने रुपए, कितने लोगों ने लिया? और जबकि अगर आप सिर्फ दस पॉइंट भी लेते ना तो इसका मतलब आपको सात सौ पचास रुपये यहाँ पर आपको प्रॉफिट मिलता। कितने रुपए में आपके यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कितना था, मात्र और मात्र यहाँ पर पाँच सौ से छः सौ रुपये। और जब इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते हो तो फिर क्या करोगे आप मार्केट के अंदर? खुद सोचना कि जब आप इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते हो, ये पाँच सौ रुपये का रिस्क नहीं ले सकते तो फिर क्या करोगे? आपको सेंसेक्स का मैंने एक वीडियो डाल रखा है, सेंसेक्स वहां पर दस दस वाला आप कॉल पुट दोनों बाई कर सकते हो। सेंसेक्स की एक्सपायरी के दिन आप दस दस वाला कॉल पुट बाई कर सकते हो। इसी तरह से आप बैंकेक्स की एक्सपायरी वाले में आप दस दस रुपए के कॉल पुट बाई कर सकते हो। आपको बार बार समझाता हूँ, हीरो जीरो ट्रेड ऐसा जरूरी नहीं कि नहीं नहीं आपने हंड्रेड अगर ट्रेड लिया तो हंड्रेड में से आपका नाइन्टी ट्रेड जाएगा, सही बिल्कुल नहीं जाता। आपने अगर हंड्रेड ट्रेड लिया है ना तो आपका सिर्फ यहाँ पर मुश्किल से फिफ्टी परसेंट ट्रेड ही आपका सही जाता है। मैं तो बोलता हूँ इवन आपका चालीस परसेंट ट्रेड सही जाता है। बट ये जो चालीस परसेंट ट्रेड सही जाते हैं ना तो इसमें आपके जो मूवमेंट मिलता है ना, अगर आपने यहाँ पर तीन सौ रुपये लगाया है, तीन सौ रुपये लगाया हुआ है और तीन सौ रुपये का आपको जब मूवमेंट मिलता है चालीस रुपये वाले में, तो ये तीन सौ का सीधे बारह सौ रुपये होता है। अब आप लगा लेना कि आपका अगर यहाँ पर पचास परसेंट टाइम आपको नुकसान हो तो कितना जाएगा, और आपको अगर यहाँ पर चालीस परसेंट टाइम आपको बारह सौ रुपये प्रॉफिट हो तो कितना मिलेगा आपको, ये आप खुद कैलकुलेशन कर लेना। क्लियर है? चलो ये बहुत बकवास कर देता हूँ मैं तो चलो ठीक है, यहाँ पर डायरेक्ट आपको यहाँ पर चलते हैं। आपको finnifty में आपको यहाँ पर ट्रेड किस तरह से करना चाहिए। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको पाँच मिनट के चार्ट में जाना है। जब आप यहाँ पर पाँच मिनट के चार्ट में जाएंगे तो पाँच मिनट का चार्ट इस तरह से कुछ हो गया। सबसे पहले एक काम करिए, आप ऊपर वाला रेजिस्टेंस बनाइए, पहले बनाइए प्लीज़, ये twenty three thousand seven hundred का आप यहाँ पर रेजिस्टेंस बनाइए, और आपका जो बड़ा वाला सपोर्ट है twenty three thousand three hundred eighty five का, ये जो ग्रीन वाला है ये आप सब सपोर्ट है, ये आपका रेजिस्टेंस है, प्लीज़ इसको बना लीजिए। ओके बन गया। चलिए अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, सपोर्ट, ये सबसे पहले ये दो, ये लाइन ये दोनों खींच लीजिए। इसके बाद अब आता है यहाँ पर बात रेंज से लेकर के हम स्टार्टिंग करते हैं। आपने यहाँ पर देखा है मार्केट ने क्या यहाँ पर किया है, मार्केट ने यहाँ पर जो यहाँ पर गेम किया है, मार्केट यहाँ पर जो भी किया अप डाउन अप डाउन, उसके बाद मार्केट यहाँ से गिरावट करती है। गिरावट करने के बाद मार्केट ने फुल रिकवरी किया है, और रिकवरी करने के बाद आपकी जो क्लोजिंग आई है लगभग वहीं पर क्लोजिंग आई जहाँ से मार्केट ने ओपनिंग दिया था। क्लियर? इसका मतलब क्या हुआ, टोटल का टोटल टाइम डी के आपका पूरा का पूरा प्रीमियम यहाँ पर खाया गया। ओके, तो अब क्या हो सकता है, अब देखिए यहाँ पर मार्केट ने क्या गेम खेला हम लोगों के साथ। मार्केट ने यहाँ पर सबको बेरिश कर दिया, ठीक है। इस तरह से जब मार्केट ने किया यहाँ पर सभी को बेरिश कर दिया है, ठीक है। तो जब सबको यहाँ पर बेरिश कर दिया तो अब हमारा क्या फर्ज बनता है, यहाँ पर बहुत से लोग क्या किए होंगे, पुट लेकर गए होंगे, ठीक है, पुट वापस लेकर गए होंगे, चूंकि ये कल काल लेकर के गए थे तो उनका यहाँ पर पत्ता नहीं सा, मतलब वो मतलब ठीक ठाक उनको प्रॉफिट नहीं हुआ, नुकसान हुआ। अब आज ये लोग, बहुत से लोग यहाँ पर पुट लेकर गए हैं और ये जब आप ये पुट लेकर गए हैं तो कल मार्केट जस्ट आपके अपोजिट करने वाली, कल हो सकता है मार्केट गैप ओपन हो जाए और गैप ओपन हो जाएगी, ये फिर से इनको लॉस होने वाला। और फिर क्या बोलेंगे, यहीं से मार्केट के साथ ये फिर मतलब झगड़ा करने लगेंगे, फिर इनको और बहुत बड़ा नुकसान होता है। तो इस तरह से प्लीज़ बी टी एस टी मत करिए, आजकल की मार्केट में बी टी एस टी मत करिए। समझिए जो आप इंट्राडे में काम कर रहे हैं ना, उसमें आप प्रॉफिट निकालिए, जो भी आपको मिल जाता है वो बहुत बढ़िया होगा। भले आपको थोड़ा प्रॉफिट मिले, लेकिन बी टी एस टी आपका बहुत बड़ा नुकसान करके जाता है। चलो एनीवे, तो ये देखो आपको ये रेंज है, ये रेंज है। अगर आपका मार्केट मान लीजिए रेंज में खुलती है, रेंज में खुल करके ऊपर जाती है, तो देखिए मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको, मार्केट में ऐसा नहीं है कि नहीं आपको ये वाला जो रेजिस्टेंस है इसको ब्रेकआउट नहीं कर सकता, बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर भी रुका, यहाँ पर भी रुका, यहाँ पर भी रुका, तो तीन यहाँ पर कितने हो गए, एक दो और तीन हो चुके हैं। तो चौथी बार अगर इसको गया तो हो सकता है इसको ब्रेकआउट करे, इसलिए मैंने आपको ये रेजिस्टेंस लगा दिया। अगर इसका ब्रेकआउट करता है आपको twenty three thousand seven hundred, अगर आपका ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करता है तो आप यहाँ पर एक बार कॉल के बारे में सोच सकते हैं। और आपका जो टारगेट है, देखिए अब मैं यहाँ पर रेजिस्टेंस क्यों लिखा हूँ ये भी समझ समझा देता हूँ आपको। ये रेजिस्टेंस था, यहाँ पर ये सपोर्ट बनाया था, सपोर्ट बना करके यहाँ से मार्केट इस तरह से आई थी, इसके बाद एक गैप डाउन दे दिया, तो ये वाली जगह आपकी पूरी की पूरी बाकी है। तो कहने का मतलब अगर इसके ऊपर मार्केट आपकी जाती है, ठीक है, twenty three thousand seven hundred के ऊपर थोड़ा सस्टेन करने देना, ये मत गलती कर देना कि इसके जैसा हो जाए बिक बना करके तुरंत तुरंत नीचे आ जाए, नहीं, थोड़ा देखना आप यहाँ पर सस्टेन करने दो। अगर इसके ऊपर सस्टेन करते तो ये आप दोस्त आपको ये वाला टारगेट मिलेगा, जो कि आपका टारगेट twenty three thousand eight hundred four zero तक का ऊपर आ रहा है। मेरी बात समझ गए? Twenty three thousand eight hundred four zero तक का टारगेट आपका ऊपर आ रहा है। अगर उसके ऊपर गई तो फिर हो सकता है आपका twenty three thousand nine hundred तक के भी टारगेट आपको देखने को finnifty में मिल सकते हैं। ओके, चलो अब यहाँ पर दूसरा चीज़ आता है, मान लो कि आपका रेंज में मार्केट खुले और इसका आपका क्या ले ले, रेजिस्टेंस ले ले, ले सकती है रेजिस्टेंस, कोई दिक्कत नहीं है। तो रेजिस्टेंस लेकर के भैया यहाँ पर देख लें, अगर वापस नीचे आए तो आप यहाँ पर स्कैल्पिंग करना, कल आप सिर्फ स्कैल्पिंग करना और आपका टारगेट यहाँ तक का इसको वापस बुक करना। इसके बाद यहाँ पर देखना क्या एक्टिविटी हो रही है, अगर इसके नीचे जाएगी तब हम फिर दोबारा पुट बाई करेंगे, टारगेट हमारा यहाँ तक का होगा, और नहीं तो हम यहाँ पर देखेंगे क्या मार्केट कर रही है। अगर ऊपर जाएगी तो हम यहाँ से वापस कॉल की भी पोजीशन देखेंगे। ठीक, सेम हम नीचे के केस में देखिए रेंज और नीचे आना, नीचे आना मतलब आपका क्या है, नीचे आने का मतलब आपका twenty three thousand five hundred five zero, ठीक है, twenty three thousand five hundred five zero, please level note करिए, twenty three thousand five hundred five zero के नीचे अगर आपका finnifty आता है तो आपका ये जो यहाँ से बाइंग एक्टिविटी हुई है, ठीक है, हालांकि इनका तो स्टॉप लॉस आज ले लिया इसने, बट यहाँ पे आज वालों को स्टॉप लॉस अभी तक मार्केट ने नहीं लिया, तो यहाँ से नीचे आती है तो इनका स्टॉप लॉस यहाँ पर लेने मार्केट आ सकती है और यहाँ तक का आपको फिर टारगेट पहला रखना चाहिए। फर्दर अगर इसके नीचे गई आपकी finnifty तो फिर एक लंबी गिरावट आएगी, जो कि गिरावट आपका यहाँ पर देख लीजिए, आपका जो टारगेट दिख रहा है ये वाला, ये वाला सपोर्ट एरिया दिख रहा है, ठीक। प्लीज़ इसलिए मैंने आपको ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रा करवाया हुआ, इसीलिए ड्रा करवाया हुआ, बाकी और कुछ नहीं, मेरा और कोई लॉजिक नहीं था, इसीलिए मैं ड्रा करवाया।
गैप अप गैप डाउन के केस में मान लीजिए जैसे कि यहाँ पर क्लोजिंग दिया है आपकी मिड कैप, यहाँ finnifty ने यहाँ पर क्लोजिंग दिया, गैप अप होगी, सिंपल बात है, इधर ही होगी। अगर इसके ऊपर हो जाए और यहाँ सपोर्ट ले ले तो बहुत बढ़िया बात है, फिर तो हम कॉल में जाएंगे। बट देखो गैप अप ओपनिंग के साथ साथ अगर मार्केट कंटिन्यू नीचे आती है, प्लीज़ वेट करिए, वेट करना सीखिए। आप ये समझिए कि मुझे नौ बजे, नौ बज के तीस मिनट के बाद ही इस मार्केट के अंदर कोई ट्रेड लेना है। नौ बज के तीस मिनट से पहले आपको यहाँ पर कोई ट्रेड मत करिए, ठीक। इसके बाद अगर आप नौ बज के तीस मिनट के बाद ट्रेड करेंगे तो आपको मार्केट समझ में आने लगेगी, आपका चार्ट यहाँ पर समझ में आने लगेगा और आप उस हिसाब से ट्रेड ले पाएंगे। बट अगर आप नौ बज के पंद्रह मिनट में तुरंत आप ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं तो वहाँ पर आप ट्रैप हो सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर अगर गैप अप खुलती है, मान लीजिए यहाँ पर बड़ा गैप अप खुलती है तो ठीक है, देखेंगे अगर इसके ऊपर सस्टेन करती है तो फिर यहाँ पर हम कॉल की भी ट्राई करेंगे और फिर मार्केट यहाँ से फर्दर ऊपर जाने की कोशिश कर सकती है। सेम गैप डाउन के केस में मार्केट यहाँ पर क्लोजिंग दिया, यहाँ पर क्लोजिंग दिया, गैप डाउन यहाँ पर है, इसका अगर गैप डाउन खोल करके सपोर्ट लेती है तो हम यहाँ पर सी बाई करेंगे और मार्केट फिर फर्दर ऊपर जा सकती है। इसका ब्रेकडाउन करेगी तभी हम पुट बाई करेंगे और नीचे का टारगेट आपको मैंने बता दिया twenty three thousand three hundred two zero का है, इस तरह से, ठीक है। अब चलते हैं साथ साथ यहाँ पर ट्रेंड लाइन कुछ ड्रा करते हैं, ट्रेंड लाइन्स क्या बोल रही है, ठीक है। तो ट्रेंड लाइन ड्रा करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर पंद्रह मिनट के चार्ट में जाएंगे, ठीक है। देखिए वीडियो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बना रहा हूँ, थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, इस चीज़ का बुरा मत माने, लेकिन समझिएगा क्योंकि मुझे अभी निफ्टी और बैंक निफ्टी का भी वीडियो बनाना है। ओके, अब यहाँ पर देखिए अगर इस तरह से हमने कुछ चार्ट बना दिया, चार्ट में यहाँ पर जो दिख रहा है आपको, तो ट्रेंड लाइन आपको किस तरह से ड्रा करना है। तो ट्रेंड लाइन आप यहाँ पर पेंसिल उठाइए, ट्रेंड लाइन उठा करके और यहाँ से लेकर के ये वाली ट्रेंड लाइन आप यहाँ पर ड्रा करिएगा सीधे, ये वाला, ठीक है। ये आपका क्या बन गया, ऊपर का रजिस्टेंस बन गया है, ठीक है। ये लीजिए, ये ऊपर का आपका रजिस्टेंस बन चुका और नीचे पेंसिल उठाया और पेंसिल उठा के ये वाली ट्रेंड लाइन इस तरह से देखिएगा, ठीक है। प्लीज़ थोड़ा सा समझिए और ये वाली ट्रेंड लाइन आप बनाइएगा, ये, ये आपका सपोर्ट का काम करेगा। अब सपोर्ट का काम क्यों करेगा, अब आपने यहाँ पर देख लिया कितनी जगह आपका सपोर्ट ले रहा है, इसलिए मैं आपको बताइए आपका सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। कहाँ कहाँ सपोर्ट लिया, पहला सपोर्ट, दूसरा सपोर्ट, तीसरा सपोर्ट एंड अब ये रेंज हो गई। ऊपर का रेजिस्टेंस अगर आप देखते हैं, ऊपर का रेजिस्टेंस आप देख लीजिएगा, आप यहाँ से पहला resistance, second resistance and third resistance, इसके ऊपर जाएगी तो इसका ब्रेकआउट डबल आपको कंफर्मेशन मिलेगा, इसके नीचे जाएगी आपको डबल कंफर्मेशन मिलेगा। भाई बता दिया हम आपको, सपोर्ट बता दिया आपको, रेजिस्टेंस बता दिया आपको, यहाँ पर ट्रेंड लाइन बता दिया। अब आप यहाँ पर कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। बाकी फिर भी अगर कोई ऐसी आएगी, मान लीजिए कोई आपको ट्रेड मिलेगा, कोई आपको पैटर्न यहाँ पर मिलेगा, तो मैं आपको ग्रुप में जरूर अपडेट करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो को वाइंड अप करूंगा। आशा करता हूँ यहाँ पर कुछ ना कुछ समझ में आया होगा। कुछ समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। Okay, bye bye and good night.